हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। मेरा नाम है Devashish and this is an Ed Sharpener production. आज मैं आपके सामने एक नया टॉपिक लेके आया हूँ और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि if you are 2022 GATE aspirant तो आपके GATE के लिए आपकी स्टडीज़ कैसे प्लान होनी चाहिए। मैं आपको एक टोटल our figure बताऊंगा, मतलब आपको कितने घंटे एग्जैक्टली पढ़ाई करनी पड़ती है GATE में एक अच्छा रैंक लाने के लिए, अच्छा स्कोर लाने के लिए। तो ये वीडियो आखिरी तक देखते रहिए। एट the same time अगर आप repeater हो या फिर आप फ्रेशर हो, मतलब पहले से पढ़ाई करना स्टार्ट करना चाह रहे हो राइट फ्रॉम the scratch, तो दोनों ग्रुप्स के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि एक मैं ऐसी स्ट्रेटजी बताऊंगा, एक वो फिगर बताऊंगा जो फिगर आपको अगर पता चल गई कि इतने इतने घंटे हमको काम करना है, तो आप कोई भी हो उस हिसाब से आप अपनी स्टडीज़ प्लान कर सकोगे। इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको कोचिंग क्लासेस, self study और test series, इन सारी चीज़ों पे किस तरह का फोकस देना है, कैसे वेटेज देना है। तो आइए शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैंने बोला कि हम ये देखने वाले हैं कि हमें टोटल कितने घंटे पढ़ाई करनी है। अभी ये देखने के लिए एक छोटा सा एनालिसिस करते हैं, ठीक है। याद करो आप अपने engineering में हर सेमेस्टर में कितने सब्जेक्ट्स पढ़ते हो। ये यूजुअल फिगर है होती है 5। तो आप यूजुअली 5 सब्जेक्ट पढ़ते हो, ठीक है। और हर सब्जेक्ट के साथ क्रेडिट्स लिखे होते हैं। आपको अगर ये याद होगा, कोई सब्जेक्ट 3 क्रेडिट का होता है, कोई सब्जेक्ट 4 क्रेडिट का होता है। तो यूजुअली क्रेडिट्स का मतलब ये होता है कि हर वीक वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट आपको कितने घंटे पढ़ाया जाएगा। तो इस हिसाब से अगर आप एक सेमेस्टर के दिन देखो, वैसे आप engineering जब करते हो तो एक सेमेस्टर में यूजुअली 13 वीक्स होते हैं, 13 वीक्स। तो अगर इस हिसाब से जाए तो आप एक सब्जेक्ट पढ़ते हो 13 वीक के लिए, और यूजुअली वो जो नंबर है, एक सब्जेक्ट आप पढ़ते हो 40 घंटे के लिए। और पढ़ते मतलब क्या हो, आपको पढ़ाया जाता है 40 घंटों के लिए। उसी तरह लैब्स भी होती है, और लैब्स का होता है I think 2 घंटे की लैब होती है हर एक, और 3 लैब्स होती है हर सेमेस्टर में। तो वो अगर गिना जाए तो एक सेमेस्टर में आप करीबन 100 घंटों का लैब वर्क कंप्लीट करते हो। और इसके ऊपर आप फाइनल ईयर में मेजर प्रोजेक्ट करते हो, और वो वीकली आपको 8 घंटा पुट करने के लिए बोलते हैं। इसका मतलब हुआ कि आप टोटल engineering में अगर ये सारा कैलकुलेशन अगर हम करते हैं तो यूजुअली ऑन एन एवरेज आप engineering में 1800 घंटे कंप्लीट करते हो। और ये जो 1800 घंटे हैं, ये वो घंटे जहाँ पर सिर्फ आपको पढ़ाया जा रहा है या फिर आपको कंटेंट दिया जा रहा है और आप एसिमिलेट कर रहे हो। यूजुअली ये बोला जाता है कि अगर आपको कोई चीज़ अच्छे से पढ़नी है तो उसमें जितना घंटा आप पढ़े हो उतना ही घंटा सेल्फ स्टडीज़ की ज़रूरत होती है। और इस हिसाब से अगर देखा जाए तो अगर अच्छा इंजीनियर आपको बनना है engineering में ही, अगर आप फर्स्ट ईयर में हो तो आप ये देख सकते हो कि आप 4000 घंटा पढ़ते हो फाइनल ईयर तक। इसका मतलब है 4000 घंटे अगर आप अच्छे से पढ़ोगे तो you will be a very good engineer theoretically and practically as well. लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि आप engineering में 30 सब्जेक्ट्स पढ़ते हो। आप क्योंकि थर्ड ईयर के 6th semester तक सब्जेक्ट्स पढ़ते हो, ऑन एन एवरेज अगर हम देखें तो अगर हम हर सेमेस्टर में 5 सब्जेक्ट बोले तो मैक्स टू मैक्स आप 30 सब्जेक्ट्स पढ़ोगे। लेकिन GATE में आपको 30 सब्जेक्ट्स नहीं पढ़ने हैं। GATE में आपको सिर्फ और सिर्फ 10 सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं। तो इस 10 सब्जेक्ट का कैलकुलेशन ऐसा है कि एक सब्जेक्ट पढ़ने के लिए सिर्फ राइट फ्रॉम the scratch आपको कुछ नहीं पता तो 40 घंटे सिर्फ पढ़ने के लिए लेगा। 40 घंटे एक सब्जेक्ट पढ़ने के लिए, उसके ऊपर आप 40 घंटा डालो अपना खुद का, मतलब self study का, तो 40 और 40 हुआ 80, और 20 आवर्स की टेस्टिंग ले लो। engineering में भी आपको ऑलमोस्ट अगर आप ये सोचोगे कि आपकी कितनी घंटे टेस्टिंग होती है तो 2 माइनर टेस्ट होती है आपकी और एक मेजर टेस्ट होती है, मतलब सेमेस्टर एंड सेमेस्टर exam. तो करीबन 5 घंटे का टेस्टिंग आपका engineering में होता है 40 घंटे के कंटेंट कंजम्पशन के बाद। यही हमें दुगना करना पड़ेगा, उससे भी ज़्यादा करना पड़ेगा GATE जैसे exam में, तो ले लेते हैं 20 घंटे की टेस्टिंग, ठीक है। तो एक सब्जेक्ट पे आपका बाइफर्केशन ऐसा हुआ कि 40 घंटे आप पढ़ोगे, उसके बाद 40 घंटे आप खुद की self study डालोगे, और उसके बाद जो बचा हुआ 20 घंटा है, मतलब जो 100 घंटे पूरा करता है, जो 20 घंटा है वो टेस्टिंग में लगेगा, वो आप test series में लगाओगे। अभी अगर 10 सब्जेक्ट आप पढ़ते हो GATE के लिए बहुत अच्छे से, तो आपकी GATE निकलना बिल्कुल आसान हो जाता है। हम यहाँ पे अजम्पशन क्या कर रहे हैं दोस्तों कि आप जब 40 घंटा ये कंटेंट कंज्यूम कर रहे हो कोई सब्जेक्ट में, तो वो बहुत अच्छे से हो रहा है, ये हम अज्यूम कर रहे हैं। अभी इस पे आएंगे कि ये 40 घंटा कंजम्पशन कैसे, किस मोड से करना है, वो भी मैं बताता हूँ शॉर्टली। लेकिन ये अगर पिक्चर क्लियर है कि एक सब्जेक्ट 100 घंटा ले रहा है, मतलब करीबन जो 10 सब्जेक्ट है वो आपका लेगा 1000 घंटा। इस पे हम एक बफर डाल देते हैं 200 घंटे का, जहाँ पे आप रिविजन्स करोगे और डाउट सॉल्विंग करोगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। तो टोटल एक साल में अगर आप देखो तो आपको 1200 घंटे पढ़ने हैं। कोई मई से इंप्लीमेंट करना शुरू कर दे, ये स्ट्रेटजी इंप्लीमेंट करना शुरू कर दे, तो मई से लेकर दिसंबर तक आपके पास करीबन 6 महीने, अराउंड 240 दिन। ये 240 भी नहीं पकड़ते हम, 200 ही दिन पकड़ेंगे। तो 200 दिन में दोस्तों आप सारा मिला के, सारी चीजें मिला के आपके 1200 घंटे अगर पूरे करते हो, you should be good to go. अभी यहाँ पे जो हमने अजम्पशंस की है कि आप कंटेंट अच्छे से कंज्यूम कर रहे हो, 40 घंटा जो हर सब्जेक्ट के पीछे जो आपकी self study है वो भी फोकस से लगा रहे हो, और टेस्टिंग बहुत अच्छे से कर रहे हो, मतलब test series आपने अच्छे से लगा रखी है, तो आपकी स्टडीज बहुत अच्छी होगी। तो ध्यान दीजिए, अगर 40 घंटे का जो कंटेंट आप कंज्यूम कर रहे हो, अगर आपने क्लासेस नहीं लगाए हैं, तो ये जो 40 घंटे होते हैं ना, ये हो जाते हैं करीबन 75 घंटे, क्योंकि खुद से जब आप पढ़ते हो तब आपको ज़्यादा एफर्ट डालना पड़ता है। कोई बता रहा है तो आसान होता है, अपन खुद से अगर कुछ चीज़ पढ़ रहे हैं तो अपने को बैक एंड फोर्थ जाना, अपने दिमाग से पढ़ना, वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो जाता है। तो ये 40 हो जाता है 75 घंटे, और इस हिसाब से कैलकुलेशन भी चेंज हो जाती है।
तो self study तो आपको डालनी ही पड़ती है। इवन दो ऐसा नहीं समझे कि 40 घंटे जो आप कंटेंट कंज्यूम कर रहे हो वो self study में नहीं आता। आप कैसे भी वो कंज्यूम करो, आपको बाद में रिवीजन या test series ये सब हटा के भी self study में वो 40 घंटे डालने ही डालने पड़ते हैं। जब आप प्रॉब्लम सॉल्विंग करते हो या फिर कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करते हो, अप्लाई करते हो, इवैल्यूएट करते हो, एनालिसिस करते हो, ये सारी चीज़ें उन 40 घंटों में आती है। तो मेरा ये मानना है कि ये कंटेंट कंज्यूम करने के लिए, आपका टाइम बचाने के लिए क्लासेस लगा देने चाहिए, कोई भी हो, मतलब वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हो या ऑफलाइन प्लेटफॉर्म हो। हम अज्यूम ये कर रहे हैं कि कंटेंट कंजम्पशन हर जगह अच्छे से हो रहा है। अगर आपके पास क्लासेस लगाने के लिए कोई चारा नहीं है तो मैं ये बता रहा हूँ यार कि NPTEL पे जाओ। NPTEL पे बहुत अच्छे अच्छे प्रोफेसर जो बहुत क्रिटिकल कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझाते हैं, लेकिन थोड़ा वेवर्ड है, GATE के सिलेबस से पर्टिकुलर नहीं होता। लेकिन मैंने भी कुछ सब्जेक्ट्स NPTEL से पढ़े हुए हैं और मुझे बहुत अच्छे से आते हैं। तो अगर आपके पास मतलब ऐसा नहीं है कि आप क्लास लगा पा रहे हो या फिर फाइनेंशियली कंडीशन खराब है, तो NPTEL free platform है, बस इंटरनेट की ज़रूरत है। NPTEL पे जाओ और पढ़ना शुरू कर दो। ये बाइफर्केशन अगर आपको समझ में आ गया होगा, 40 घंटे कंटेंट कंजम्पशन जहाँ पे आप क्लासेस से पढ़ते हो या फिर खुद से पढ़ते हो, 40 घंटा self study जहाँ पे आप प्रॉब्लम सॉल्विंग करते हो, एनालिसिस करते हो, इवैल्यूएट करते हो, उसके बारे में सोचते हो, वो सारी चीज़ें, और 20 घंटा टेस्टिंग। अभी ये 20 घंटा टेस्टिंग पे आते हैं। 20 घंटा मैं हर सब्जेक्ट से बोल रहा हूँ, मतलब अगर हम ऑन एन एवरेज 10 सब्जेक्ट भी अगर बोल देते हैं तो 10 सब्जेक्ट में से आपका टोटल टेस्टिंग पीरियड हो गया 200 घंटा, ठीक है। अभी मेरे टाइम पे मैंने GATE फोरम की test series लगाई थी जहाँ पे ऐसा था कि हर पर्टिकुलर टॉपिक पे 1 घंटे की टेस्ट होती थी, तो बहुत अच्छा मॉडल था वो। अगर आप कोई टॉपिक पढ़ते हो पूरा अगर हो गया आपका पढ़ के, तो आप वो 1 घंटे के टेस्ट सॉल्व कर दो, ऐसा मॉडल होना चाहिए। ऐसी अगर कोई test series अगर आपको मिल रही होगी तो वो लगा देना। 3 घंटे की जो टेस्टिंग है जहाँ पे आप फुल पेपर सॉल्व करते हो वो शुरू करना आप जब आपकी पूरी पढ़ाई हो जाती है, या फिर आपकी ऑलमोस्ट 75% पढ़ाई अगर हो गई है, मतलब 75% सब्जेक्ट्स आपने कवर कर लिए, तो आप फुल 3 आवर की जो टेस्टिंग होती है फुल सिलेबस पे वो करना शुरू कर सकते हो। ये जो 3 घंटे की टेस्ट है, अगर आप कम से कम 20 टेस्ट कंप्लीट करते हो तो you are good to go. 20 test are very good. उससे ऊपर करो तो बहुत ही अच्छी चीज़ है, क्योंकि अगर 30 टेस्ट अगर आप कर रहे हो 3 घंटे की तो वो 90 आवर्स आप क्लॉक कर रहे हो, और बाकी के जो 100 घंटे हैं टेस्टिंग के वो इंडिविजुअल टॉपिक के टेस्टिंग में लगा देना। तो ये ध्यान देना कि आपकी अच्छी GATE की स्ट्रेटजी, अच्छी GATE के प्लानिंग में जो test series है वो भी काफ़ी क्रिटिकल है। तो वो है 30 घंटे की टेस्टिंग मैक्स टू मैक्स आपको करनी पड़ेगी अच्छे से अच्छे रिजल्ट्स पाने के लिए। अभी इस चीज़ पे आता है कि अगर आप फ्रेशर हो, मतलब आप स्क्रैच से स्टार्ट कर रहे हो, तो ये आपका प्लान तो सही है, लेकिन अगर आप repeater हो तो क्या चेंज होगा। अगर आप repeater हो तो आपको क्या करना है, जो आपने कंटेंट कंज्यूम किया है वो 40 घंटे नहीं रहेंगे, वो आपको सिर्फ रिविजिट करना पड़ेगा। तो self study का बढ़ेगा और 20 घंटा, मतलब 60 घंटा हो जाएगा, और टेस्टिंग बढ़ेगा और 20 घंटे से। तो हम नलीफाई कर देंगे ये जो कंटेंट कंजम्पशन है, वो हम मान लेते कि repeater है, कंटेंट तो कंज्यूम कर लिया, क्लासेस लगा दिए थे, अभी फिर से वो पढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन self study में डालना पड़ता है। वही जो आवर हम यहाँ से मिस कर दिए वो आगे डालना पड़ेगा। तो जो repeater है वो 60 घंटे पढ़ेंगे हर सब्जेक्ट और टेस्टिंग करेंगे 40 घंटा, लेकिन 100 घंटा हर सब्जेक्ट पे आपको देना ही देना है। तो टोटल प्लान वैसे 1000 आवर्स का है, लेकिन बफर ऐड करके जो मैं 1200 आवर्स बोल रहा हूँ, तो 1200 आवर्स 200 दिन मतलब कितना हुआ, 6 घंटा per day. Not a lot यार, 6 घंटा पर डे आप बहुत आसानी से कर सकते हो। तो ये एटीट्यूड मत देना खुद को भी और किसी को भी कि टाइम नहीं है या फिर बहुत टफ है, समझ में ही नहीं आ रहा है। ये हो सकता है यार, मतलब ये तो जेन्युइन रीजन है कि नहीं समझ में आ रहा है। तो आपको ये पता है कि आपके पास बफर काफ़ी है यार, मतलब आप 1200 घंटों का 1400 घंटा भी कर दो तो दिन बढ़ाओ ना। मैंने काफ़ी यार मतलब अप्रोक्सीमेट करके काफ़ी दिन कम से कम रखे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा रख के कैलकुलेशन की है। तो इवन तो आपको 1200 के 1300 1400 भी घंटे अगर लगते हैं तो भी आप ये आपका टारगेट कंप्लीट कर सकते हो। तो ये बिल्कुल एक्सक्यूज़ खुद को मत देना कि आप 6 घंटे पर डे पढ़ाई नहीं कर सकते। अच्छे फोकस से 6 घंटा पढ़ाई करना और बिल्कुल आप 2022 का आपका GATE का ड्रीम पा सकते हो। I hope इस वीडियो में आपको काफ़ी अच्छी आइडिया आ गई होगी कि आपको किस तरह पढ़ना है GATE के लिए एक साल में। इवन दो आप थर्ड ईयर में हो या फिर फोर्थ ईयर में हो, वो मैटर नहीं करता। अगर आपको एक साल भर पढ़ना है तो मिनिमम एक दिन में 6 घंटा क्लॉक करिए फोकस से। उसका जो बाइफर्केशन है, test series, self study और कोचिंग का, वो मैंने बता ही दिया है। और आपको कुछ भी डाउट्स हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बताइए। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या आपकी मर्जी, मतलब कर सकते हो, लेकिन अगर आप कंटेंट मिस नहीं करना चाहते तो ज़रूर करिएगा। वीडियो को लाइक ठोक दीजिए क्योंकि मेरा मोटिवेशन बढ़ता है तो मैं अच्छा अच्छा कंटेंट आपके लिए लाते रहूँगा। जितने भी आपके दोस्त हैं ना, उन सबके साथ ये वीडियो शेयर कर दीजिए। सबको पता होना चाहिए कि एक्सक्यूज़ कैसे नहीं देना है, कैसे साथ में ड्रीम आप पा सकते हो अपना। वीडियो शेयर कर दीजिए। एंड सॉरी फॉर this अवतार यार, मतलब गर्मियों में मैं दाढ़ी में थोड़ा सा इरिटेट हो रहा था, दाढ़ी हटा दी। मुझे पता है मैं बहुत ख़राब दिख रहा हूँ, लेकिन कंटेंट इंपॉर्टेंट है, तो आप कंटेंट पे फोकस करिए। मेरी दाढ़ी फिर से वापस आ ही जाएगी। लेकिन तो मिलेंगे जल्दी ही। आपकी प्रिपरेशन ऑन रखना, बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना। All the very best. तब तक के लिए ज्ञान पीते रहिए।